Hello friends, welcome back HiFi STUDY, changing the way of education. दोस्तों आज की क्लास में जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा मॉडल पेपर नंबर टू। कल की क्लास में मैंने एक मॉडल पेपर आपको डिस्कस करा दिया है, तो अगर अभी तक आपने उस मॉडल पेपर को नहीं देखा है तो आप जाइए, निश्चित तौर पे आपके जो डाउट थे और आप ये भी चेक कर सकते हो कि अभी हमें किस चैप्टर में वर्क करने की ज़रूरत है। मॉडल पेपर में मैं वही क्वेश्चन ले रहा हूँ जो चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया है। तीन चैप्टर नहीं पढ़ाया है, आपको पता है mean median mode, logarithm and banking, तो वो मैं आपको करा दूंगा, उसको कोई दिक्कत मत लेना, ऐसा कोई उसमें रोल नहीं है। लेगोरिथम को छोड़ दें तो दो दो टॉपिक हैं वो बिल्कुल ईजी हैं, है ना, तो मैं उसको आपको अच्छे से क्लियर करा दूंगा। तो जितने भी साथी हैं एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे अपने मित्रों के संग, और भाई जो भी हमारे मित्रगण हैं उन सभी को जो वीडियो देख रहे हैं आप उनके पास पहुंचाइए वीडियो को और बताइए कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है। क्लियर? तो आइए फिर शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर लिखा हुआ है कि टू वाई टू वाई प्लस में दो बटे तीन बराबर के छब्बीस बटे तीन माइनस के वाई को आपको हल करना है। इसको आपको हल करना है और बताना है क्या आएगा आंसर। इसको हल करके उत्तर क्या आएगा वही आपको बताना है। तो जल्दी से आप कोशिश करिए इस प्रश्न को बताने की, इस प्रश्न को बताने की कोशिश कीजिए क्या आएगा उत्तर, है ना। ये क्वेश्चन नंबर वन फटाफट से कोशिश करना है। देखो अब हम आपको बताते हैं ऐसा क्वेश्चन करने से क्या फ़ायदा है। जब भी कभी ऐसा इक्वेशन सॉल्व करने को आएगा, इसे रैखिक समीकरण बोलते हैं, तो आप इसको इजीली सॉल्व कर पाओगे। आपको चर वालों को एक तरफ ले जाना है, अचर वालों को एक तरफ ले जाना, और जो भी गणितीय संक्रियाएं हैं उन्हें संपन्न करना है। आइए फिर शुरुआत करते हैं। भाई टू वाई को हम इधर ही ले लेते हैं और ये वाई माइनस से इधर प्लस में आ जाएगा तो ये वाई हो जाएगा। ये ये माइनस से आ गया प्लस में वाई। इधर आपका छब्बीस बटे तीन था एज it is, ये प्लस के दो बटे तीन इधर जाएगा तो माइनस के दो बटे तीन हो जाएगा। चीज़ें बिल्कुल क्लियर हैं। अब क्या करेंगे, टू वाई और वाई मिलकर थ्री वाई बन जाएगा। चूँकि हर बराबर हैं तो एक हर ले लेंगे भैया, तीन हो गया, और छब्बीस से दो जाएगा तो चौबीस बच जाएगा। बिल्कुल सही बात है ना सर। अब क्या करेंगे, हम इसको काट सकते हैं, तीन अट्ठे कितना हो गया, चौबीस हो गया। यानी हम कह सकते हैं कि y की वैल्यू कितनी आ गई, आठ बटे तीन आ गई। Y की वैल्यू कितनी आ गई, आठ बटे तीन आ गई। ये y की वैल्यू आ गई। लेकिन अगर हम अब उत्तर की जांच करने जाएं, उत्तर की जांच हमें करना है देखते हैं क्या इसमें उत्तर की जांच जो है वो सही बैठती है। तो जब उत्तर की जांच करेंगे तो जहां y है वहां हमको आठ बटे तीन रखना है, तो दो गुणे आठ बटे तीन हो जाएगा। भाई दो गुणे y का मान कितना हो जाएगा आठ बटे तीन, और प्लस में आपका दो बटे तीन था तो दो बटे तीन, और बराबर इस तरफ क्या था छब्बीस बटे तीन, ये हो गया छब्बीस बटे तीन माइनस y की वैल्यू आठ बटे तीन, आठ बटे तीन हमने लिख दिया। सॉल्व अगर करेंगे तो आठ दूनी सोलह और सोलह में दो जोड़ेंगे तो अट्ठारह, यानी ये हो जाएगा अट्ठारह बटे के तीन बराबर छब्बीस में से अट्ठारह छब्बीस में से अगर आठ जाएगा तो अट्ठारह बटे तीन, अट्ठारह बटे तीन। तो हमने क्या देखा कि जो एल एच एस है वो आर एच एस के बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि L H S is equal to R H S, यानी जो हमारा उत्तर आया आठ बटे तीन वो बिल्कुल करेक्ट है। तो उत्तर कितना आएगा एट बाई थ्री आपका राइट आंसर होगा। ओके ना मेरे दोस्त, चलिए नेक्स्ट पे पहुंचेंगे प्रश्न संख्या नंबर दो पर, और उसको भी हम सीखेंगे क्या कह रहा है और कैसे कैसे उसमें चीज़ें होंगी। यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर ना मेरे दोस्तों को। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, वो भी आपका बीजगणित से है। देखिए आज की क्लास में मैंने अंत में मेंसुरेशन के क्वेश्चन ज़्यादा लिए हैं, है ना, तो इम्पोर्टेंट है क्लास, अंत तक जरूर देखना। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। प्रश्न संख्या दो आपसे बस इतना जानने की कोशिश कर रहा है कि तिरसठ A square, sixty three A square, then उसके बाद माइनस के एक सौ बारह बी स्क्वायर के गुणनखंड करने हैं आपको, के गुणनखंड करो, इसके गुणनखंड करो, गुणनखंड करो। और ये क्वेश्चन आपका जो है ये पूरा का पूरा भैया दो रुपये का है, ये दो रुपये का क्वेश्चन है, ये समझ लेना, है ना। तो जो भी इस क्वेश्चन का जवाब देगा उसके दो रुपये हो जाएंगे, उसके आज की क्लास के दो रुपये हो जाएंगे जो भी इस क्वेश्चन का जवाब देगा। तिरसठ ए स्क्वायर माइनस के एक सौ बारह बी स्क्वायर, इसके आपको गुणनखंड करने हैं और हमने आपको ऐसा क्वेश्चन करा रखा है, आप कैसे करोगे। आइए मेरे दोस्त, सबसे पहले देखो कितने पद हैं, तो दो पद है ना, एक पद ये हो गया, एक पद ये हो गया, दो पद हैं। दोनों पदों में आपको कुछ भी अभी ऐसा लग रहा कि हमें क्या कॉमन मिल जाएगा, भाई कुछ भी हमें कॉमन मिल जाएगा, बिल्कुल मिल सकता है कॉमन। कैसे? क्योंकि सात से तिरसठ डिवाइड है, क्या सात से एक सौ बारह डिवाइड है? हम देखते हैं सात एक कम सात कितना बच गया, सात चार ग्यारह बयालीस, सात छंग बयालीस, बिल्कुल करेक्ट। अगर मैं इन दोनों में सेवन को कॉमन ले लूँ और जैसे कॉमन लिया हमने ब्रैकेट लगा लिया, अब कॉमन लेने का मतलब इनको डिवाइड करके लिख देंगे। सिक्सटी थ्री को सेवन से डिवाइड करोगे तो सात नम कितना होता है तिरसठ, और ये ए स्क्वायर आपका क्या हो गया बन गया, माइनस इसको डिवाइड करोगे सात एकम कितना हो गया सात हो गया, चार बचा बयालीस, सात छंग कितना हो गया बयालीस, और ये कितना आ गया बी स्क्वायर आ गया। अब मेरे दोस्त आप देखो ये जो लिखा है, क्या मैं इसको इस फॉर्म में नहीं लिख सकता हूँ, ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर। अगर हम इस फॉर्म में लिख लेंगे तो हमें पता है कि ये ए प्लस बी होगा और ये ए माइनस बी होगा। क्या हमारी बात से आप सहमत हैं? बिल्कुल, है ना। अब देखो ये हम क्या कह सकते हैं, नौ को हम कह सकते हैं थ्री ए का स्क्वायर माइनस सोलह को कह सकते हैं फोर और ये बी, तो फोर बी का स्क्वायर ये हो गया। अब देखो ये बिल्कुल इस तरह बन गया ना, ये बिल्कुल इस तरह बन गया कि नहीं बन गया। तो ये A square minus B square मतलब एक बार प्लस में लिख लेंगे एक बार माइनस में, तो हम कह सकते हैं थ्री ए प्लस में फोर बी, ये हमने एक बार किस में लिख लिया, प्लस में लिख लिया, और एक बार हम किस में लिख लेंगे माइनस में, थ्री ए माइनस के फोर बी, ये आपका क्या होगा, उत्तर होगा। किसका किसका ये उत्तर आ रहा था, किन किन मित्रों का ये उत्तर आ रहा था, सेवन ब्रैकेट के अंदर थ्री ए प्लस के फोर बी, देन फिर से ब्रैकेट के अंदर थ्री ए माइनस के फोर बी। चीज़ें क्लियर है ना, वेरी गुड। फटाफट से इस क्वेश्चन को नोट करो। फिर तीसरे प्रश्न पे पहुंचते हैं, आज की क्लास का तीसरा प्रश्न। आज की क्लास का तीसरा प्रश्न जो है वो घातांक एवं करणी से है और आपको उत्तर बताना है उसका। यहाँ तक की बात में किसी भी साथी को हमें नहीं लगता कि कोई आपत्ति होगी, है ना। बिल्कुल इजी इजी प्रश्न है, आप सारे प्रश्न कर पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, प्रश्न संख्या तीन की। तो प्रश्न संख्या तीन क्या कह रहा है कि टू की पावर माइनस के ए, टू की पावर माइनस के ए और प्लस में है आपका फोर की पावर कितना, तो फोर की पावर माइनस के ए, क्लियर। और फिर भागे दो की पावर माइनस के दो को हल करो। हल करके बताओ उत्तर क्या आएगा। इसको हल करो और बताओ उत्तर क्या आएगा। जल्दी से कमेंट करके बताना है, जल्दी से कमेंट करके बताना है कि इसका उत्तर क्या आएगा, इसका उत्तर क्या आएगा। देखो मैं एक बार बिल्कुल क्लियर करा दूं कि अगर आपने पूरी मैथ पढ़ ली है लेकिन अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हो या आप उसका रिवीजन नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब आप कुछ भी नहीं पढ़ रहे हो। मेरे दोस्त मैथ एक ऐसा पोर्शन होता है कि अगर उसकी आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो आप सारे टाइप के क्वेश्चन लगा लोगे, लेकिन अगर एक बार आपने मैथ का सिलेबस ख़त्म करके सोचा कि अब मैं उस चैप्टर को ना पढ़ूं तो फिर बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है वो चैप्टर हमारे लिए, जैसा कि मेरा एक्सपीरियंस है, है ना। बाकी आपकी इच्छा, मन होगा तो पढ़ना, ना मन होगा तो ना पढ़ना। अब इसको हम क्या कह सकते हैं, अच्छा एक बात बताओ, हाँ, मैंने आपको बताया था कि अगर किसी नंबर की पावर ऋणात्मक होती है, इसको धनात्मक बनाना है तो इसके ऊपर बटे एक लगा देते हैं। एक बात ये बताई थी, एक बात बताई थी किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो होती है तो उसका मान एक होता है। ये दो बातें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। अब मैं क्या कह सकता हूँ, ये दो की पावर माइनस एक है, हम इसको एक बटे दो की पावर एक का मतलब दो ही कह सकते हैं, प्लस में ये चार की पावर माइनस एक है मतलब एक बटे चार इसको कह सकते हैं। हमने इसको क्या कर लिया, सॉल्व किया, भागे है तो भागे। अब हम इसको क्या कर सकते हैं भाई, देखो इसको क्या कर सकते हैं, इसको कुछ नहीं करेंगे, अभी हम इसको ऐसे लिख लेते हैं ना, नहीं आपके समझ में नहीं आएगा। अभी हमने इसको ऐसे लिख लिया। अब जब इसको हम सॉल्व करने जाएंगे तो हमें पता हर बराबर करेंगे, दो से नीचे गुणा, दो से ऊपर गुणा, तो ऊपर कितना आ जाएगा दो एक तीन बटे चार, ये आ गया तीन बटे में चार। और अब देखो भाग का चिन्ह लगा है, और मैंने बताया था कि जैसे p बाई क्यू और भागे, ये लिखा आपका p बाई क्यू, अगर इस फॉर्म में कोई संख्या लिखती है तो पहली संख्या को तो एज it is लिख लेते हैं, दूसरी संख्या में क्या करते हैं गुणा का चिन्ह, और ये संख्या पलट जाती है क्यू बाई पी बन जाती है, फिर इसको हम सॉल्व करते हैं। देन यहाँ पर भी वही काम करना है। आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आप भाग को गुणे में बदलोगे। ये दो बटे एक था ना भाई, दो बटे एक था, या आप इस चीज़ को ऐसे समझो, पहले तो पावर को आप धनात्मक करोगे। भाई पावर को अगर आप धनात्मक करोगे तो आप इसको ये नहीं कह सकते हो इसी चीज़ को कि एक बटे दो की पावर दो, एक बटे दो की पावर दो नहीं कह सकते हो। तो अब हम अगर भाग को गुणे में बदलेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, संख्या पलट जाएगी, यानी वी कैन से दैट कि दो की पावर दो, दो की पावर दो। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो तीन की पावर चार गुणे दो की पावर दो का मतलब कितना हो गया चार, चार से चार खत्म हो गया, उत्तर कितना आ गया तीन आ गया। आपके प्रश्न का जवाब कितना आएगा, तीन आएगा। क्या किसी को दिक्कत इस प्रश्न में, क्या किसी भी साथी को इस प्रश्न में दिक्कत है, बोलो फटाफट से कमेंट करके बताओ। मैंने क्या किया, इस पावर को पहले पॉजिटिव बना लिया। जब पॉजिटिव बनाएंगे तो इसके ऊपर बटे एक लगाएंगे, बटे एक लगाया दो की पावर दो, और दो की पावर दो का मतलब चार, यानी इसका मतलब एक बटे चार, और भाग को गुणे में बदले तो एक बटे चार था, उसको हम चार बटे एक कह दिया, सॉल्व किया, चार से चार खत्म, तीन आपका उत्तर। ओके ना मेरे दोस्त, क्लियर है? यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर है कि नहीं क्लियर है? अगर क्लियर है तो अगला क्वेश्चन लगा के बताओ। अगर यहाँ तक की बात क्लियर है तो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको लगा के बताना है। क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, फोर है ना। अगला क्वेश्चन भी मैंने आपको घातांक और करड़ी से ही लिया है ताकि आपके कंसेप्ट मैं क्लियर करा सकूं। मेरा केवल एक ही उद्देश्य है कि आपके पेपर में अच्छे नंबर आपको दिलाना। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, ये कह रहा है एट की पावर माइनस वन, एट की power minus one multiply five की पावर थ्री, फाइव की power three and divided by आपको दिया गया है टू की पावर माइनस के फोर। इसको हल करो।
इसको हल करो, बताओ क्या आएगा उत्तर। इसको हल करो, बताओ क्या आएगा उत्तर। वही रोल फॉलो होगा जो मैंने अभी आपको बताया। जब भी कभी पावर ऋणात्मक होगी, धनात्मक बनाने के लिए बटे एक ऊपर लगा दो, सारा कुछ नीचे धनात्मक में लिख दो। आइए फिर हम यहाँ पर देखते हैं। भाई अगर मैं यहाँ पर कह दूँ कि ये जो लिखा है आठ की पावर माइनस के एक, अगर मैं इसको पॉजिटिव बनाऊँगा तो मैं एक बटे आठ कह सकता हूँ, बिल्कुल कह सकते हैं ना। और गुणे क्या हो जाएगा मेरा पाँच, पाँच की पावर तीन है, मतलब पाँच पंजे पच्चीस, पंजे एक सौ पच्चीस हो गया, एक सौ पच्चीस। और इसके बटे में क्या हो जाएगा हमारा दो की पावर माइनस चार, इसको जब हम प्लस बनाएंगे तो दो की पावर ये चार हो जाएगी। बिल्कुल क्लियर बात, कोई दिक्कत नहीं ना। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। जब हम इसको सॉल्व करने जाएंगे तो ये एक बटे आठ, यानी हम इसको एक सौ पच्चीस बटे आठ कह सकते हैं। भाई एक सौ पच्चीस बटे आठ हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटे में आठ हो जाएगा, और भागे एक का मतलब एक ही रहेगा, और दो की पावर चार का मतलब सोलह। अब ये परिमेय संख्या, अब देखो जो ये क्वेश्चन लिखा है, क्या मैं इसको इस प्रकार लिख सकता हूँ? मेरी बात को समझना, क्योंकि इस बटे का मतलब क्या है, भाग, इस बटे के चिन्ह का मतलब भाग। क्या मैं इस सवाल को ऐसे लिख सकता हूँ, एक सौ पच्चीस बटे के आठ भागे, भागे कितना है एक बटे सोलह, ये एक बटे सोलह। क्या मैं इस क्वेश्चन को अगर इस प्रकार लिखूं तो क्या कोई हमसे गलती होगी, कोई गुस्ताखी होगी? नहीं होगी, क्योंकि सर इस बटे, इस बटे का मतलब ही तो भाग होता है। अब इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो हमें अच्छे से पता है कि ये 125 और बटे क्या होगा 8, जब भाग को गुणे में बदलेंगे तो ये संख्या क्या होगी, पलट जाएगी। एक बटे सोलह था तो ये सोलह बटे एक आ जाएगा, सोलह बटे एक या डायरेक्ट सोलह ही कह लीजिए। आठ दूनी सोलह, एक सौ पच्चीस दूना कितना आएगा दो सौ पचास, आपका करेक्ट उत्तर आएगा। जिन भी साथियों का ये उत्तर आ रहा था भाई खेल गए हो क्वेश्चन के साथ, खेल गए हो क्वेश्चन के साथ। कितना उत्तर आएगा, two five zero will be the correct answer. Clear. 250 क्या आएगा आपका सही जवाब आएगा। अगर चीज़ें समझ में आई हैं तो आप फटाफट से कमेंट करके बताओ कि जी सर हमें चीज़ें समझ में आई हैं। अगर चीज़ें समझ में आई हैं तो आपको बताना है कि हाँ सर हमें समझ में आई हैं। कोई दिक्कत परेशानी नहीं? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, पाँच, प्रश्न संख्या पाँच। देखिए प्रैक्टिस करते करते आपकी स्पीड इतनी तेज हो जाएगी कि आप क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर लोगे और मैथ का पेपर टाइम के पहले सॉल्व करके आप बैठ जाओगे, और आपका जो पड़ोसी होगा वो आपसे कहेगा आप कैसे इतनी अच्छे से इतनी जल्दी पेपर सॉल्व कर लिए। तो आपको औरों से बेहतर बनना है। क्वेश्चन कह रहा कितने समय में, कितने समय में कितने समय में पाँच सौ रुपये की राशि, कितने समय में पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये चार परसेंट की दर से, चार परसेंट की दर से, चार परसेंट की दर से छः सौ बीस रुपये हो जाएंगे। चार परसेंट की दर से छः सौ बीस रुपये हो जाएंगे, छः सौ बीस रुपये हो जाएंगे। ये क्वेश्चन आपसे जानने की बात कर रहा है, जाएंगे, है ना। देखो कई मित्रों ने हमसे पूछा था कि सर हम जब अभी ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा तो हम कैसे जानेंगे कि वो सिंपल इंटरेस्ट का केस है या कंपाउंड इंटरेस्ट का केस है। तो मेरी एक बात दिमाग में हमेशा सेट करते रहना कि जब भी चक्रवृद्धि ब्याज की बात करेगा ना तो आपको क्वेश्चन में चक्रवृद्धि ब्याज दिए होगा। सिंपल इंटरेस्ट में ऐसी कहानी नहीं होती है, ज़रूरी नहीं होता कि आपको सिंपल इंटरेस्ट लिख कर दे, साधारण ब्याज लिख कर दे। अगर आपको चक्रवृद्धि ब्याज लिखा नहीं मिल रहा है तो आप वहाँ सिंपल इंटरेस्ट वाला फार्मूला ही लगाओगे। अगर आपको चक्रवृद्धि ब्याज लिखा मिल रहा है तो आपको कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज पर चीज़ें कैलकुलेट करनी पड़ेंगी। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में देखोगे तो कहीं आपसे ये नहीं कहा गया कि आपको कौन सा ब्याज मिल रहा है, कौन सा अमाउंट मिल रहा है। तो सीधी सी बात ये है कि जब कुछ भी नहीं कह रहा तो सारा खेल किस पर खेलेंगे, पीआरटी बटे हंड्रेड पे खेलेंगे, सिंपल इंटरेस्ट पे खेलेंगे। तो आइए फिर यहाँ पर चीज़ें समझते हैं। भाई टाइम हमें बताना है, हमें जो बताना हमको लिख लिया, हमने कहा टाइम हमें नहीं पता, कुछ भी रहा होगा यार, टाइम डजेंट मैटर, है ना, कुछ भी रहा होगा। लेकिन प्रिंसिपल हमारे पास कितना था तो वो पाँच सौ रुपये था, हमने लिख लिया। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी थी, वो थी चार परसेंट, ये चार परसेंट हो गया। और अमाउंट भैया रुपए कितने हो जा रहे हैं, छः सौ बीस, पाँच सौ से छः सौ बीस हो जा रहा, तो ये मतलब क्या है, अमाउंट है। अब मेरे दोस्त जरा हमें एक बात बता दो, जरा हमें एक बात बता दो कि सिंपल इंटरेस्ट यहाँ से कितना हम कह सकते हैं, सिंपल इंटरेस्ट कितना मिला है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। सिंपल इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं, अमाउंट माइनस के principal is equal to simple interest. मिश्र धन से मूलधन को घटा देंगे तो हमें क्या मिलेगा, साधारण ब्याज। 620 से 500 घटा देंगे तो कितना बचेगा, पाँच एक छः और एक सौ बीस, ये एक सौ बीस रुपये हमें क्या मिल गया, साधारण ब्याज मिल गया। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो। जब इसको आप सॉल्व करोगे, फार्मूला लगाइए, एस आई बराबर के P into R into T और डिवाइडेड बाई कितना होगा, हंड्रेड होगा। फटाफट से वैल्यू रखो, सिंपल इंटरेस्ट कितना है one two zero, one two zero fill किया, प्रिंसिपल है five hundred, rate of interest है फोर परसेंट एंड टाइम नहीं पता है, टी ही लिख दिया, देन क्या आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। सॉल्व कर लीजिए यहाँ से भाई, ये डबल जीरो से डबल जीरो क्या हो गया, कैंसिल हो गया, नीचे कुछ नहीं बचा, ऊपर क्या बचा, पाँच चौके बीस या पाँच से काटो, पाँच से काटोगे तो पाँच दूनी दस, कितना बच गया दो, पाँच चौके बीस, चार से काटोगे चार छंग चौबीस, उधर टी बचा इधर सिक्स बचा, यानी मैं कह सकता हूँ टी इज इक्वल टू क्या आएगा, सिक्स ईयर आएगा, छः वर्ष आएगा आपका राइट आंसर। कितना आएगा, छः वर्ष आपका राइट आंसर आएगा। आई होप बिल्कुल नॉर्मल सा क्वेश्चन था, आपकी समझ में आया होगा। उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपकी समझ में आया होगा। अगर आया है तो बताओ, नेक्स्ट पे पहुंचते हैं। अगर आया है तो बताओ, नेक्स्ट पे पहुंचते हैं। बोलो भाई, क्लियर ना, ओके डन। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, सिक्स। प्रश्न संख्या छः क्या है, जरा उसको समझिए भली भांति प्रकार से और उसको लगाइए, उसको समझिए भली भांति प्रकार से और लगाइए। क्वेश्चन नंबर कौन सी बात कर लें हम, तो सिक्स की बात करते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक हज़ार रुपये का पच्चीस परसेंट की दर से, ये बढ़िया क्वेश्चन है। एक हज़ार रुपये का पच्चीस परसेंट की दर से, पच्चीस परसेंट की दर से आपसे पूछा ना सेवेंटी टू, बहत्तर दिन का, बहत्तर दिन का क्या पूछे है, सिंपल इंटरेस्ट। बहत्तर दिन का सिंपल इंटरेस्ट बताओ। क्या मैंने ऐसा क्वेश्चन नहीं कराया? बोल दो, एक बार बोल दो, है ना, वो गाना सुने ना, बोल दो ना जरा, तो वही आपको देखो करना, आपको केवल एक काम है मेरे दोस्त, आपको चीज़ों को रिलेट करना है, अपनी जो दैनिक जीवन आप जी रहे हो ना उससे आप रिलेट करिए। आप मैथ का सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा ना जो आप नहीं लगा सकते हो। इसको लगाओ भाई। देखो हमें क्या पता है कि रेट हमारी वार्षिक है भाई, रेट वार्षिक है। हमने कहा टाइम यार हमें दिन में दिया गया है, अब ये तो गलत बात हो गई ना, तो हम टाइम को क्या कर सकते हैं, वर्ष में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन में प्रिंसिपल दिया गया कितना, एक हज़ार, सो हमने लिख लिया एक हज़ार। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी दी गई, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो हमने लिख लिया ट्वेंटी फाइव परसेंट। देन हमको टाइम दिया गया seventy two days, seventy two days हमें टाइम दिया गया। अगर मैं इसको ईयर में बदलूंगा तो हमें पता है कि हम किससे डिवाइड करते हैं, थ्री सिक्सटी फाइव, तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करते हैं। अब इसको अगर मैं क्या कर सकता हूँ, बोलो ज़रा, तीन सौ पैंसठ दिन तो होंगे, तो अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा तो भी हमारा एक वर्ष निकल कर आएगा, या हम नॉर्मल ऐसे कहें तो बहत्तर बटे तीन सौ साठ क्या हो गया हमारा वर्ष हो गया। तो हमने क्या लिख लिया यहाँ, वर्ष लिख लिया। हमें बताना क्या, सिंपल इंटरेस्ट, तो हम यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाइए फटाफट से, फटाफट से लगाइए इस प्रश्न को, क्या आएगा उत्तर। वैल्यू रखते हैं भैया, simple interest is equal to principal क्या है एक हज़ार, रेट क्या है पच्चीस परसेंट, टाइम क्या है सेवेंटी टू एंड डिवाइडेड बाई कितना है आपका थ्री सिक्सटी फाइव, थ्री सिक्सटी फाइव और बटे क्या होता है सौ होता है। सॉल्व कर लें भाई इसको, देखो दो जीरो से दो जीरो खत्म, पाँच पंजे पच्चीस, और यहाँ क्या करेंगे, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच तीन पंद्रह, ये आ गया तिहत्तर। ऊपर, हाँ ऊपर कितना बच गया ज़रा देख लीजिए, यहाँ पर कितना बच गया भाई। देखो अगर ये दस से हम इसको डिवाइड करेंगे ना, तो ये दस से डिवाइड करेंगे तो यहाँ सेवन पॉइंट थ्री हो जाएगा, दशमलव एक अंक पहले लगा देंगे, है ना, दस से डिवाइड करेंगे तो ये भी जीरो हमारा खत्म हो गया, यानी सिंपल इंटरेस्ट क्या बच जाएगा, सिंपल इंटरेस्ट बच जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस एक छत्तीस, तीन सौ साठ बटे के सेवन पॉइंट के थ्री, दशमलव हटा के जीरो बढ़ा लेंगे, छत्तीस सौ बटे के तिहत्तर आपका राइट आंसर। बाकी कैलकुलेशन आप खुद से कर सकते हो। Thirty six hundred divided by seventy three आपका राइट आंसर है। अगर यहाँ पर क्वेश्चन में हमको सेवेंटी थ्री डेज दिया होता ना तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट कट जाता, लेकिन क्वेश्चन में आपको सेवेंटी टू डेज दिया गया था तो इसीलिए हम इसको पॉइंट में नहीं कैलकुलेट करेंगे, यही राइट आंसर है। क्लियर ना, बोलो क्लियर है भैया। सात दूनी चौदह और पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, एक आ गया, पाँच सत्ते पैंतीस और एक छत्तीस आ गया, ठीक है ना। नोट कीजिए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में पहुंचते हैं, प्रश्न संख्या नंबर सात पर। प्रश्न संख्या सात पर पहुंचते हैं और उसको आपको लगाना है। क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, सेवन होगा। अब आपके चार पांच जो क्वेश्चन हैं वो मेंसुरेशन के हैं, है ना, तो इसको आपको बहुत अच्छे से गौर करना है, क्योंकि कल के मॉडल पेपर मैंने बताया था कि मैं एक चैप्टर का ज़्यादा वेटेज करूंगा हर एक मॉडल पेपर में। कल में हमारा अलजेब्रा के ज़्यादा क्वेश्चन थे, आज हमारे मेंसुरेशन के ज़्यादा क्वेश्चन होंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन की भाषा कुछ इस प्रकार है कि एक आयत की लंबाई, एक आयत की लंबाई आपको दी गई है, एक आयत की लंबाई वो कितनी दी गई है, तो दी गई पंद्रह सेंटीमीटर। एक आयत की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर है, ठीक है ना। आगे कह रहा विकर्ण सत्रह सेंटीमीटर है और विकर्ण कितना है, सत्रह सेंटीमीटर। विकर्ण ये डायगोनल आपको दिया गया कितना, सत्रह सेंटीमीटर। तो आपसे वो इतना जानने की कोशिश कर रहा है कि आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, जरा निकाल के सभी दोस्त बताएंगे कि what is the area of rectangle, आयत का क्षेत्रफल क्या होगा। लगाओ इस प्रश्न को, इस प्रश्न को लगाओ। और ऐसे प्रश्न ना स्टार बना के कॉपी पर लिखा करो भैया, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं। ऐसे होते बिल्कुल सिंपल हैं, लेकिन अगर कंसेप्ट नहीं क्लियर है तो चीज़ें फिर दिक्कत कर जाएंगी। लगाइए इस प्रश्न को, इस प्रश्न को फटाफट से सभी साथी लगाएंगे, बताएंगे क्या आएगा उत्तर इस प्रश्न का। इस प्रश्न को सभी साथी लगाएंगे और बताएंगे क्या आएगा उत्तर इस प्रश्न का, है ना।
अगर एक बार फिगर दिमाग में सेट हो गया तो आप क्वेश्चन लगा लोगे। भाई एक आयत होता है, आयत कैसा होता है, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, दो विकर्ण होते हैं, है कि नहीं, प्रत्येक कोण नब्बे अंश होता है। आइए बनाते हैं। भाई हमने कहा ये हमारा क्या रहा होगा, एक आयत रहा होगा, ये हमारा एक आयत है, ये क्या है, एक आयत, क्लियर। अब इसका जो लंबाई है वो कितनी, पंद्रह, यानी ये लंबाई दी गई है पंद्रह, और ये आपको एक विकर्ण दिया गया है, विकर्ण यही ना होगा विकर्ण, ये कितना दिया गया सत्रह, ये दिया गया सत्रह। तो अब आपसे पूछे है कि क्षेत्रफल, हमें पता है कि आयत का एरिया क्या होता है, एल इंटू बी। क्या कहीं क्वेश्चन में आपको बी की वैल्यू पता है? कहीं क्वेश्चन में आपको बी की वैल्यू पता नहीं पता, तो हम कैसे निकालेंगे भाई? डायरेक्ट फार्मूला भी होता है, बट फार्मूला हमारे समझ नहीं आता। हमने इसका एक नाम रख लिया कि ए बी सी इसका कोई नाम है। तो आप देखो यहाँ पर एक त्रिभुज बन रहा है। भाई मैं यहाँ पर ना जितने में लाइनिंग कर रहा हूँ इतने में आप एक त्रिभुज बना देख रहे होगे, बना है ना त्रिभुज। और ये आपका कोण कितने अंश है, नब्बे अंश। जिस भी त्रिभुज का एक एंगल नाइन्टी डिग्री होता है, कैसा कोण होता है, राइट एंगल ट्रायंगल होता है। तो हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी हमारा कैसा है, समकोण त्रिभुज है। भाई त्रिभुज ए बी सी में कोण बी इज इक्वल टू कितना है, नाइन्टी डिग्री, नब्बे अंश है। अगर कोण बी नब्बे अंश है तो ए सी का स्क्वायर पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, ए सी का स्क्वायर बराबर के ए बी का स्क्वायर और प्लस के बी सी का स्क्वायर, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। तो इजीली यहाँ से हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। भाई ए सी कितना, सत्रह, तो हम यहाँ पर लिखेंगे सत्रह, ये हो जाएगा सत्रह का वर्ग बराबर ए बी कितना है, ए बी, ए बी है पंद्रह का वर्ग, तो ये हो जाएगा पंद्रह का वर्ग प्लस बी सी का स्क्वायर हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ से चौड़ाई पता चल जाएगी, मल्टीप्लाई करा के आंसर ले आएंगे। सत्रह का स्क्वायर कितना होता है, सात सत्ता उनचास, चार बच गया, सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, चौदह चार अट्ठारह, एक एक दो, दो सौ नवासी, पंद्रह का दो सौ पच्चीस इधर आ जाएगा माइनस में, बराबर उधर क्या बच जाएगा भैया, बी सी का स्क्वायर बच जाएगा। घटा लीजिए, नौ में से पाँच जाएगा, चार बच जाएगा, है ना, आठ में से दो जाएगा छः, चौंसठ स्क्वायर लाओगे तो रूट में, यानी बी सी बराबर अंडर रूट चौंसठ यानी आठ, बी सी कितना आठ, ये बी सी आठ सेंटीमीटर आ गई। बी सी आठ है क्या, पाँच चार नौ छः दो आठ, ठीक है। बी सी ये भुजा बी सी है ना ब्रेथ, तो हम कह सकते हैं कि जो इसकी चौड़ाई है वो कितनी है, आठ सेंटीमीटर। अब अगर हमें लंबाई चौड़ाई पता है तो एरिया क्या होता है, लेंथ कितनी है, लेंथ है पंद्रह और ये कितना है आठ, और पंद्रह अट्ठे कितना होता है एक सौ बीस।
सेंटीमीटर स्क्वायर आपका राइट आंसर। समझ में आया बात कि नहीं आई? समझ में आई है बात कि नहीं आई है? बोलो, क्लियर बात। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। अगला क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें केवल आपको फिगर दिया गया है और क्वेश्चन पूछा। इसको एक बार आप नोट कर लीजिए, इसको एक बार नोट कर लीजिए। नोट हो गया ना। चलिए अगला क्वेश्चन जो है उसमें केवल का केवल फिगर दिया गया है और आपसे कुछ कंडीशन दी गई है, उस कंडीशन को आपको फॉलो कराने के लिए कहा गया है, है ना। ओके, अगला कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर सेवन। मैं थोड़ा सा जरा फिगर बना दे रहा हूँ, है ना। क्वेश्चन नंबर किसकी बात कर रहा है भैया? सेवन हो गया, एट नंबर की बात कर रहा है। एट नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, मैं इधर आपका फिगर बना के दिखा दूं। ये आपका ऐसा ना फिगर बना है क्वेश्चन में, ये ऐसा बना है, देन इसके अंदर ना ऐसे बना हुआ है, ठीक है भाई। तो ये ऊपर नब्बे दिया गया है, ये आपको नब्बे मीटर दिया गया है और ये आपको सत्तर मीटर दिया गया है। ये आपको पाँच मीटर है, अंदर पाँच मीटर इधर है और अंदर पाँच मीटर क्या है इधर भी है, ठीक है ना। और आपको बताना है कि ये जो है ये ये क्या है, जो मैं लाइनिंग कर रहा हूँ ना, लाइनिंग, आप इन चीज़ को समझ लेना मेरे दोस्त, क्योंकि लैंग्वेज नहीं है ना क्वेश्चन में। ये जो लाइनिंग बना है ना, ये एक है आपका रास्ता, ये क्या है रास्ता, और रास्ता का जो खर्च है, इसका जो खर्च है वो खर्च कितना है, एक वर्ग मीटर, यानी एक मीटर स्क्वायर का खर्च आपको दिया गया पंद्रह रुपये। एक वर्ग मीटर का खर्च आपको दिया गया है पंद्रह रुपये। देन आपसे क्या पूछे है, टोटल खर्च, कुल कितना खर्च लगेगा अगर आप इस पर मिट्टी डलवाओ, तार लगवाओ, फलाना ढिमका कुछ भी करवाओ। क्वेश्चन की लैंग्वेज आपके बुक में नहीं दी गई थी, ऐसे दी गई थी, बट मैं आपको लैंग्वेज बना के बताए दे रहा हूँ। क्वेश्चन की लैंग्वेज ऐसा होगा कि एक आयताकार भूखंड जिसकी लंबाई 90 मीटर तथा चौड़ाई 70 मीटर है, यदि इसके अंदर पाँच मीटर चौड़ा चारों तरफ रास्ता बना है, इसके अंदर पाँच मीटर चौड़ा रास्ता बना हुआ है, रास्ते पर मिट्टी डलवाने का खर्च एक वर्ग मीटर बराबर पाँच पंद्रह रुपये है, ये पंद्रह रुपये है। मिट्टी डलवाने का खर्च जो है वो एक वर्ग मीटर बराबर पंद्रह रुपये है। तो आपसे पूछे हैं कि टोटल खर्च कितना आएगा अगर आप इस पूरे रास्ते पर मिट्टी डलवा दो तो कितना खर्च आएगा। बस इतनी सी बात थी। अब देखो ऐसे प्रश्नों को हम कैसे लगाते हैं। सबसे पहले तो आप ये देखो कि एक क्वेश्चन कह क्या रहा, अंदर बना है रास्ता कि बाहर बना है। दो कंडीशन होती हैं, अगर बाहर बना है तो हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं, लेकिन अगर अंदर रास्ता बना है तो क्या करते हैं, घटाते होते हैं। यही दो कंडीशन पूरी फॉलो कराएंगे ऐसे क्वेश्चनों के साथ। डेली ऐसा क्वेश्चन एक मैं कराऊंगा। तो अगर मैं आपसे कह दूं कि जो बाहरी क्षेत्रफल है इसका कितना एरिया होगा, यानी अगर मैं इसका एक नाम दे देता हूं तो ज़्यादा प्यारा हो जाएगा क्वेश्चन। ये हो गया ए बी सी और डी, मैंने इसका नाम दे लिया, इसका नाम कह दिया पी, Q R S, अंदर वाले का नाम S, P Q R S. तो मैं आपसे कह दूं कि यार ए बी सी डी का क्षेत्रफल क्या होगा, ए बी सी डी का क्षेत्रफल क्या होगा, तो आप कहोगे यार ए बी सी डी का क्षेत्रफल मतलब क्या है, आयत है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी होता है। लंबाई कितनी है नब्बे और चौड़ाई कितनी है सत्तर, और नब्बे सत्तर का गुणा कराओगे नौ सत्ते तिरसठ और डबल जीरो, तिरसठ सौ मीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा ए बी सी डी का क्षेत्रफल, ए बी सी डी का क्षेत्रफल। लेकिन वही मैं आपसे कह दूं कि पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल बताओ, जरा बताना भैया पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल। अब समझने वाली बात है, देखो अगर आप रास्ता अंदर बना रहे हो भैया, पाँच मीटर इधर चल रहे हो, और जब भी कभी रास्ता अंदर बनेगा ना तो आप हमेशा घटा दोगे भाई, पाँच इधर और पाँच इधर, टोटल कितना घटाओगे, दस घटाओगे। यानी ये भी इसका भी क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई तो होगा, लेकिन लंबाई चौड़ाई चेंज हो जाएगी। लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ जो नब्बे थी ये नब्बे माइनस में, भाई देखो इधर भी पाँच मीटर चौड़ा, इधर भी पाँच मीटर चौड़ा, मतलब टोटल पाँच प्लस पाँच क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, गुणे चौड़ाई कितनी थी, सत्तर थी, अब इसमें से तो भी कम होगा भाई, पाँच इधर चौड़ा पाँच इधर चौड़ा, मतलब पाँच यहाँ माइनस लगा ले, माइनस ये हो जाएगा पाँच प्लस में पाँच, अब ये हमारी लंबाई चौड़ाई बन जाएगी। ओके, अब देखो लगाते हैं इसको भाई, नब्बे से दस चला जाएगा तो अस्सी बच जाएगा, गुणे सत्तर से दस चला जाएगा तो साठ बच जाएगा, है ना, सत्तर से दस गया साठ, नब्बे से गया अस्सी, हाँ तो ठीक है, आठ छंग अड़तालीस, ये अड़तालीस डबल जीरो, अड़तालीस सौ मीटर स्क्वायर क्या आ गया, पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल आ गया। अब देखो दोनों आयत जो बने थे अंदर उनका क्षेत्रफल ज्ञात कर लिया, तो रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा पता है, रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा, जब भी कभी अंदर आपका ए कोई रास्ता कुछ भी बनेगा तो जो बड़ा वाला है, बड़ा वाला यानी बड़ा वाला क्या है, A B C D, A B C D का क्षेत्रफल, ए बी सी डी का एरिया माइनस के पी क्यू आर एस का एरिया, ए बी सी डी का एरिया माइनस के पी क्यू आर एस का एरिया। रख लीजिए फटाफट से मान भाई, ए बी सी डी कितना, ए बी सी डी तिरसठ सौ, ये हो जाएगा तिरसठ सौ माइनस के फोर्टी एट हंड्रेड, अड़तालीस सौ। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो कितना निकल कर आएगा भाई, पीछे डबल जीरो तो आने ही आने हैं, निश्चित तौर पे आएंगे, है ना। तेरह में से आठ जाएगा तो आठ दो दस तीन तेरह, पाँच बच जाएगा, आठ पाँच तेरह, ये पाँच बच गया, यहाँ बच गया आपका कितना पाँच, पाँच से चार जाएगा तो एक, ये पंद्रह सौ आ गया। यानी जो रास्ते का क्षेत्रफल है वो कितना है, पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर। और एक मीटर स्क्वायर पे आपको कितना रुपया का खर्च देना पड़ रहा है, पंद्रह रुपये का खर्च देना पड़ रहा है। अगर एक मीटर स्क्वायर पे पंद्रह रुपये का खर्च देना पड़ रहा है तो हमारा टोटल खर्च क्या आएगा भाई, हमारे पास तो रास्ता है वो तो है पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर, लेकिन एक मीटर स्क्वायर का पंद्रह रुपये है, मल्टीप्लाई कराएंगे पंद्रह इंटू पंद्रह कितना होता है, दो सौ पच्चीस होता है, डबल जीरो पीछे चिपका देंगे, दो बाईस हज़ार पाँच सौ आपका राइट आंसर। बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये क्या आएगा, करेक्ट उत्तर आएगा, नोट कर सकते हो। बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये क्या आएगा, आपके प्रश्न का राइट आंसर आएगा। आई होप आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर समझ में आई होंगी। उम्मीद करते हैं कि आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर समझ में आई होंगी। क्लियर ना मेरे दोस्त? कितना उत्तर आएगा भैया? वो आ जाएगा कितना, पंद्रह सौ वर्ग मीटर तो रास्ते का क्षेत्रफल, बाईस हज़ार पाँच सौ आपका राइट आंसर। क्लियर। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न संख्या कौन सी होगी, जरा देखकर बताओ फटाफट कौन सी होगी। नौ नंबर प्रश्न, नौ नंबर प्रश्न देखते हैं क्या है, जरा उसको भी समझते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, देखिए अगर आप ऐसे क्वेश्चन रेगुलर लगाओगे ना तो आपकी प्रैक्टिस बहुत बेहतर हो जाएगी मेरे दोस्त। मेरी बात को आप मानो, इस बार आप हमारी बात को मानकर अगर पेपर देने गए ना तो आप अपने अंदर एक बदलाव देखोगे कि हाँ हमने इतना अच्छा पेपर किया है। बस एक बार मानो बात को, रेगुलर क्लास अटेंड करो बस। क्वेश्चन नंबर नौ ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है वर्ग का क्षेत्रफल बताओ, वर्ग का क्षेत्रफल बताओ, वर्ग का क्षेत्रफल बताओ यदि यदि विकर्ण छः सेंटीमीटर हो, विकर्ण डायगोनल आपको दिया गया है सिक्स सेंटीमीटर हो, किसकी, वर्ग की। वर्ग कैसा होता है जरा बताओ। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, इजीली सॉल्व कर पाओगे। <clears throat> इस प्रश्न को लगाओ, जो वर्ग है उसका एरिया आपसे पूछा है और आपको ना विकर्ण दिया, डायगोनल दिया गया कि सिक्स सेंटीमीटर है, क्या आएगा उत्तर, जल्दी से बताने की कोशिश करो। इस प्रश्न को जल्दी से सभी साथी बताने की कोशिश करेंगे। वर्ग बनाएं तब तक, तब तक उत्तर दो आप लोग। भाई वर्ग कैसा होता है, वर्ग की प्रत्येक भुजा बराबर होती है, सारे कोण नब्बे अंश होते हैं, बराबर है ना प्रत्येक भुजा। चलो ठीक है, तो इसका विकर्ण दिया गया भैया, हम यहाँ से नाम नामांकन कर लें ए बी सी डी, तो हमें मान लिया कोई विकर्ण बी डी दिया है, इसकी लंबाई सिक्स सेंटीमीटर दिया। क्या आपको ए की वैल्यू पता है? क्या आपको ए की वैल्यू पता है? नहीं पता ना, ए की वैल्यू नहीं पता, तो ए की वैल्यू ज्ञात करेंगे क्योंकि हमें पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है। भाई हम अच्छी तरह से वाकिफ हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, और जब तक भुजा नहीं पता चलेगी तब तक हम कैसे क्षेत्रफल बता सकते हैं। लेकिन सर आपने यह भी बताया था कि वर्ग का विकर्ण भी कुछ होता है। भाई वर्ग के विकर्ण की बात कर लें तो वो होता है ए रूट टू, भाई यही ना वर्ग का विकर्ण होता है। क्लियर बात यही होता। तो वी कैन से दैट कि a into root two is equal to six नहीं होगा, दोनों विकर्ण है, यहाँ से हम ए की वैल्यू निकाल सकते हैं, डेफिनेटली निकाल सकते हैं। अगर मैं ए की वैल्यू निकालूंगा भैया तो रूट दो गुणे में उधर बटे में छः बटे रूट दो। अब मेरी बात को जरा गौर से समझना, अब ये मत समझ लेना कि ये हमारी क्या आ गई है, भुजा आ गई। नहीं मेरे दोस्त, ये भुजा नहीं आई, क्योंकि हर कभी परिमेय अपरिमेय नहीं हो सकता। ये अपरिमेय संख्या है, इसका आप संपूर्ण स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हो। तो रूट टू का आप कुछ ऐसा जुगाड़ करो कि नीचे से रूट टू हट जाए। तो एक आपने पढ़ा होगा क्लास एट या नाइन्थ में परिमेयकरण। परिमेयकरण कैसे करते हैं, रूट वाली संख्या से ऊपर नीचे गुणा करा दीजिए बस। भाई रूट टू था तो रूट टू से नीचे भी गुणा करा दो और रूट टू से ऊपर भी गुणा करा दो। गुणा कराएंगे तो ऊपर तो आ जाएगा छः रूट के दो और नीचे रूट दो, रूट दो मतलब क्या आ जाएगा दो, दो से काटा तीन बार, यानी भुजा कितनी आ गई कि तीन रूट दो सेंटीमीटर आ गई। क्या आप हमारी बात से सहमत हैं? भुजा कितना आ गया तीन रूट दो सेंटीमीटर। अगर भुजा तीन रूट दो सेंटीमीटर है, मान रखो भैया तीन रूट दो का होल स्क्वायर। अब आप कह सकते हो कि तीन रूट दो और गुणे क्या होगा तीन रूट के दो, तो उत्तर कितना आएगा तीन त्रिका नौ दूनी अट्ठारह वर्ग सेंटीमीटर, अट्ठारह सेंटीमीटर स्क्वायर आपका राइट आंसर। अट्ठारह कैसे आया पता, तीन तीन का गुणा नौ करोगे नौ आ जाएगा और रूट रूट दो दो आ जाएगा और नौ दूनी कितना अट्ठारह वर्ग सेंटीमीटर। ओके, नोट कीजिए। नेक्स्ट पहुंचते हैं अगले प्रश्न संख्या दस पर। फटाफट से नोट करो, फिर क्वेश्चन संख्या दस पर पहुंचते हैं। प्रश्न संख्या दस, क्वेश्चन नंबर टेन भी समझते हैं क्या है, उसको भी फटाफट तरीके से लगाते हैं, है ना। प्रश्न संख्या दस, यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर है ना। चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट अगला प्रश्न संख्या दस क्या है जरा उसको बताइए। क्वेश्चन नंबर टेन बताइए क्या आएगा उत्तर। ये प्रश्न संख्या दस आपसे ये कह रहा है, यदि पाँच परसेंट की दर से किसी धन का, यदि पाँच परसेंट की दर से दर से किसी धन का, किसका, किसी धन का, धन का तीन वर्षों का साधारण ब्याज, तीन वर्षों का जो आपका सिंपल इंटरेस्ट है वो कितना दिया गया क्वेश्चन में, सिंपल इंटरेस्ट 150 है, सिंपल इंटरेस्ट 150 है। तो इसी अवधि के लिए, अवधि मतलब समय, तो उसी अवधि के लिए, अवधि पर उतनी दर पर, उतनी ही दर पर, उसी अवधि पर उतनी ही दर पर कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा, सी आई बताओ।
सी आई बताओ। देखो क्वेश्चन इतना इजी है, लेकिन इस क्वेश्चन को वही लोग लगा सकते हैं जिनके कंसेप्ट क्लियर हैं। डायरेक्ट इस चीज़ से नहीं खेल सकते हो आप। क्यों? क्योंकि आपको प्रिंसिपल नहीं पता है। सबसे पहले मेरा कर्तव्य बनता है कि प्रिंसिपल ज्ञात करना, और कैसे ज्ञात करेंगे? सिंपल इंटरेस्ट के फार्मूले से। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, जितने भी विद्यार्थी हमारे पूछ रहे थे कि सर फोर्थ सेमेस्टर की क्लास नहीं चलाओगे क्या, भाई फोर्थ सेमेस्टर की क्लास ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, तीसरी क्लास आज चल चुकी है, है ना, तीसरी क्लास चल चुकी है। तो वो क्लास छः बजे चलती है, रेगुलर छः बजे शाम को क्लास चलती है। तो आप उसका लिंक टेलीग्राम से प्रोवाइड करा सकते हो, या सिंपल में आप सर्च करोगे मैथ बाय ललित तो भी आपको वहाँ मिल जाएगा, या फिर आप यहीं पर सर्च कर लीजिए, आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कहीं भी सर्च कर लीजिए, सारी कंप्लीट मैथ मिलेगी, ठीक है ना। चलिए, और सेकंड सेमेस्टर अभी हाल फिलहाल में मैं स्टार्ट करूंगा। अब मेरी बात सुनिए भाई, सेकंड सेमेस्टर के लिए मैंने कुछ जुगाड़ सोचा है, क्योंकि सेकंड सेमेस्टर का जो टॉपिक है वो इतना बड़ा टॉपिक नहीं है मैथ का, तो उसको हम ना आठ या दस क्लास में निपटा सकते हैं, मैराथन क्लास में। तो उसके लिए प्रॉपर एक डे रखा जाएगा, कोई एक दिन सुनिश्चित कर दिया जाएगा, उस दिन आपका सेकंड सेमेस्टर एक चैप्टर एक वीडियो में कंप्लीट, बेसिक भी, सारे बुकों के एग्जाम्पल भी, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी, सब कुछ सेकंड सेमेस्टर का मैं वहाँ पर ख़त्म कर दूंगा एक वीडियो में। तो ये जानकारी आपको चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा दी जाएगी, तो आप रेगुलर अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिए, है ना, तभी तो वही पता चलेगा कि कैसे कब कौन सी क्लास चलेगी। और ये क्लास डेली आपकी इसी टाइम चलेगी फोर्थ सेमेस्टर की, इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। चलिए, बहुत से मित्र आंसर दे रहे हैं, भाई देखो हमें प्रिंसिपल नहीं पता है, कोई बात नहीं, प्रिंसिपल नहीं पता है, हमने माना भैया प्रिंसिपल कितना सौ, अब माना है तो हम इसको डिब्बे में बंद कर लेंगे ताकि आप बाद में दिक्कत ना खाओ। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी दी गई क्वेश्चन में, rate of interest five percent, five percent, time कितना दिया गया है थ्री वर्ष, तीन वर्ष लिख लिया, और सिंपल इंटरेस्ट भी दिया गया कितना एक सौ पचास, एक सौ पचास। और आपसे सेम भाई सेम, बाकी सब चीज़ें सेम है, लेकिन बस आपसे पूछ लिया है कंपाउंड इंटरेस्ट, चक्रवृद्धि ब्याज, ये पूछ लिया। तो अगर मैं यहाँ से भाई फार्मूला लगाऊँ तो simple interest is equal to क्या होगा, P into R into T upon hundred. Principal क्या है सौ, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है पाँच परसेंट, और टाइम कितना है थ्री वर्ष, और बटे में क्या हो जाएगा सौ। भाई ये सौ से ये सौ तो ख़त्म, पाँच दिया पंद्रह, यानी यहाँ से कितना आ गया पंद्रह आ गया साधारण ब्याज। यहाँ से साधारण ब्याज कितना आ गया पंद्रह, और साधारण ब्याज दिया कितना एक सौ पचास, यानी मैं कह सकता हूँ कि पंद्रह किसके बराबर होगा एक सौ पचास के बराबर। तो भैया सौ की वैल्यू निकालो, सौ की वैल्यू निकालने के लिए पंद्रह से काटोगे, पंद्रह कम पंद्रह दस, तो सौ की वैल्यू एक हज़ार ना होगी भैया।
यानी प्रिंसिपल कितना है, एक हज़ार रुपये है। अब प्रिंसिपल पता चल गया तो हम तीन वर्ष का कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, ऐसे निकालेंगे, ए बराबर के पी वन प्लस रेट बटे हंड्रेड की पावर टी। अमाउंट निकालिए, प्रिंसिपल कितना है एक हज़ार, आपने ज्ञात किया, देख लो यहाँ ज्ञात किया ना एक हज़ार, और ये हो जाएगा वन प्लस रेट है पाँच बटे के सौ और इसकी पावर टाइम ड्यूरेशन कितना है थ्री इयर्स, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है सब कुछ सेम है। पाँच से काटो एक, पाँच दूनी दस, बीस एक कम बीस, इक्कीस बटे बीस, यानी ये आ जाएगा एक हज़ार गुणे इक्कीस बटे बीस। कितनी बार लिखें, एक बार लिखें, तीन बार, क्योंकि पावर तीन है, तो इक्कीस बटे बीस और गुणे इक्कीस बटे बीस। फटाफट से काटो, एक दो तीन, एक दो तीन, जीरो खत्म हो गए। तो इक्कीस गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस करेंगे तो समथिंग में बानबे इकसठ होता है, नौ हज़ार दो सौ इकसठ होता है तकरीबन। भाई चार सौ इकतालीस का अगर आप इक्कीस से गुणा कराओगे, एक एक कम एक, चौके चार, एक चौके चार, है ना, दो एक कम दो, हम्म दो एक कम दो हो गया भैया, दो चौके आठ, दो चौके आठ, तो एक चार दो छः, आठ चार बारह, आठ एक नौ, ठीक है, बानबे इकसठ ही होता है। बानबे इकसठ बटे दो दूनी चार दूनी आठ, इसको अगर मैं सॉल्व करूँगा, आठ एक आठ हो गया, एक बचा बारह, आठ एक आठ, चार बचा छियालीस, आठ पंचे कितना हो गया चालीस, छः बचा इकसठ, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन पाँच इकसठ दशमलव जीरो आठ छंग अड़तालीस, दो बचे गया दशमलव लगाएंगे जीरो बीस, आठ दूनी सोलह, चार बचा आठ पंचालीस, ग्यारह सौ संतावन रुपये पच्चीस पैसे क्या निकल कर आया अमाउंट। चूंकि हमने निकाला क्या अमाउंट और हमको बताना कंपाउंड इंटरेस्ट, तो कंपाउंड इंटरेस्ट बराबर क्या होता है अमाउंट माइनस के प्रिंसिपल। ग्यारह पाँच सौ सत्तावन दशमलव के छः सौ पच्चीस और इसमें से घटा देंगे कितना एक हज़ार, एक हज़ार घटा देंगे तो पॉइंट के छः सौ पच्चीस तो आएगा ही, सात पाँच एक, एक सौ सत्तावन दशमलव छः दो पाँच आपका राइट आंसर। एक सौ सत्तावन दशमलव छः दो पाँच क्या आएगा आपका करेक्ट आएगा, आंसर आएगा। आई होप आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर हुई होंगी। कितना आंसर आएगा एक सौ सत्तावन दशमलव छः दो पाँच, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हमने टोटल कितने क्वेश्चन डिस्कस किए, दस क्वेश्चन डिस्कस किए। जाते जाते एक बात बता दूं, इन सब क्वेश्चनों का आप ना संग्रह कर लीजिए, इनको एकत्रित कर लीजिए और पेपर से पहले अगर इन क्वेश्चनों की आप प्रैक्टिस करके जाओगे ना तो निश्चित तौर पे इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। इस बात को दिमाग में याद रखना, इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, ओके ना। तो ठीक है, कितने हुए हैं कमेंट करके आप बताना कि दस में से कितने सही किए। बाकी मिलेंगे कल के क्लास में। सभी साथी रखेंगे अपना ख्याल। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।